Hello friends, Mrs expert kitchen में आपका स्वागत है। मैं सोनी आ गई हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको poha बनाना सिखाऊंगी। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिया है poha. ये थोड़ा पतले वाला poha है, आप चाहो तो मोटा poha भी ले सकते हो। poha दो तरह का मार्केट में मिल जाता है बड़े आसानी से। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको ले लिया है और मैंने साथ ही लिए यहाँ पर मूँगफलियाँ। ये कच्ची मूँगफलियों के दाने हैं, रोस्टेड मूँगफलियाँ नहीं है। और फ्रेंड्स, मैंने साथ ही यहाँ पर प्याज को भी ले लिया है, दो नींबू लिए हैं, साथ ही मैंने दो हरी मिर्च ली है। तो फ्रेंड्स, चलिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें एक जाली वाला बर्तन लेना है और उसमें पोहे को डाल देना है। हमें इसको जाली वाले बर्तन में ही वॉश करना है। इसे मसल मसल के या फिर हाथ से मसल मसल के इसे हमें नहीं धोना है। हमें इसको ऐसे ही थोड़े से बस पानी के छींटे मारने हैं और जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे चला जाएगा। और इसे फोक की हेल्प से हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये टूटे नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो हमें इससे ज़्यादा इसको गीला नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो है वो चिपचिपा बनता है। तो चिपचिपा ना बने इसके लिए मैंने इसमें डाला है एक पिंच ऑफ नमक और एक मैं इसमें नींबू डाल दूँगी। इसकी वजह से ये खिला खिला poha बनेगा, ये चिपकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, ये काम हमें पहले से ही करके रेडी रखना है। तो मैं अब इसको छोड़ देती हूँ, हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं ऑनियन को कट। तो ऑनियन को हमें छोटा छोटा कट करना है। आप जैसी ऑनियन खाना पसंद करो वैसी कट कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर छोटी छोटी ऑनियन कट करूँगी बिल्कुल। तो देखिए, मैंने सारी ऑनियन को कट कर लिया है, साथ ही मैंने हरी मिर्च को भी कट कर लिया है। फ्रेंड्स, मैंने एक पैन में लिया है एक चम्मच घी। तो मैं टोटल दो चम्मच घी का ही यूज़ करूँगी poha बनाने में। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले मूँगफलियों को रोस्ट कर लेना है। तो इसमें डाल के हमें गैस को बिल्कुल सिम करना है। इससे जो है हमारी मूँगफलियाँ बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो जाएगी और ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से भुन गई है। मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स, उसी पैन को साफ़ करके मैंने एक चम्मच घी और इसमें ले लिया है। और जैसे घी मेल्ट होता है, मैंने इसमें डाले हैं सरसों के दाने। तो जैसे ही सरसों के दाने चटकने लग जाएंगे, मैं इसमें डालूँगी कड़ी पत्ता, ये फ्रेश लीव्स है। फ्रेंड्स, साथ ही मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्ची।
आपको अगर चटपटा बनाना है तो आप हरी मिर्ची डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इनको अच्छे से भूनने के बाद देखिए हमारी सरसों के दाने जो है वो अच्छे से चटकने लगे हैं। अब मैं इसमें डाल देती हूँ ऑनियन, जिसको मैंने पहले से ही कट कर लिया था। तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें ऑनियन भी डाल दिए है और इसको अच्छे से अब हमें भून लेना है। हमें ज़्यादा गोल्डन इसको नहीं करना है, बस इसका कच्चापन ही हमें थोड़ा सा हटाना है ऑनियन का। फ्रेंड्स, इसमें बीच में एक सर्कल करना है और इसमें हम डालेंगे अब हल्दी, ताकि हमारी हल्दी जो है अच्छे से पक जाए, कच्ची ना रहे। और इसमें मैंने थोड़ा सा घी और डाल दिया है ताकि हल्दी जो अच्छे से इसमें पक जाए। ऐसा करने से हमारी हल्दी का जो कच्चापन है वो दूर हो जाता है और इसकी स्मेल भी नहीं आती है। फ्रेंड्स, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जब हल्दी की स्मेल आना बंद हो जाएगी तो हम इसमें डालेंगे poha. तो फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल अच्छे से भुन गई है और मैंने इसमें डाला है। देखिए हमारा poha बिल्कुल खिला खिला है, बिल्कुल आपस में नहीं चिपका है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें डाल दिया है और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब। फ्रेंड्स, साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी रोस्टेड मूँगफलियों के दाने और एक चम्मच मैं इसमें डालूँगी नमक, क्योंकि मैंने इसमें पहले भी नमक डाला था तो मैं यहाँ पर थोड़ा कम ही डालूँगी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी बनने वाला नाश्ता है और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप जैसे जैसे मिक्स करते जाओगे इसका कलर सब में आ जाएगा। और मैं इसमें डाल देती हूँ एक नींबू। आपको जितना खट्टा खाना पसंद है आप उतना इसमें नींबू डालिए। फ्रेंड्स, मैंने इसमें टोटल दो नींबू डाले हैं। अगर आपको और भी खट्टा खाना पसंद है तो आप इसमें और भी नींबू ऐड कर सकते हो सर्विंग के टाइम पर। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अभी एक नींबू डाल दिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बूरा। इससे हमारे जो पोहे का टेस्ट है वो खट्टा मीठा हो जाएगा। अगर आपको खट्टा मीठा पसंद है तो आप इसमें बूरा ऐड कीजिए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, चलिए हमारा poha बनकर हो गया है रेडी। देखिए बिल्कुल खिला खिला बना है, आपस में बिल्कुल नहीं चिपका है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से poha बनाओगे तो आपका poha hundred one percent खिला खिला बनेगा। फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।